Hello friends, welcome back to my channel. मैं आशा शर्मा, राधे राधे आप सभी को। आज मैं क्लास सेवेंथ का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है Binya's Blue Umbrella, इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर रही हूँ। ये चैप्टर है क्लास सेवेंथ का और पब्लिकेशन है न्यू इमेज पब्लिकेशन। तो इस चैप्टर में एक बिनिया नाम की लड़की होती है जो इसका मेन प्लॉट है, कैरेक्टर है, और उसी से रिलेटेड उसके पास एक ब्लू कलर का अम्ब्रेला है। तो ये इसकी स्टोरी है। If you know about this story then you can easily understand the question answer. लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो पसंद आने के बाद चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको इस चैनल पे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's start the question number one. Question one है, how had Binya's got the blue umbrella? Binya को जो ब्लू कलर का अम्ब्रेला था वो कैसे मिला था? तो कैसे मिला था? Binya got blue umbrella from a strange person in exchange of her necklace. Binya को जो ये ब्लू अम्ब्रेला है वो उसे एक अजनबी इंसान से मिला था जिससे उसने अपना नेकलेस एक्सचेंज किया था। मतलब उस इंसान को बिनिया ने अपना नेकलेस दिया और उस इंसान ने बदले में उसे अपना ब्लू अम्ब्रेला दिया था। तो इस तरह से उसके पास वो अम्ब्रेला आया था। Question number two, who was Ram Bharosa? Why would Binya and Biju visit him? अब ये दो क्वेश्चन को भी ऐड करके बना हुआ है, लेकिन इसको एक में ऐड किया है तो हम इसको डिफाइन भी एक में ही करेंगे। राम भरोसा कौन था और बिनिया एंड बीजू उसके वहाँ क्यों विजिट करते थे? तो कौन था राम भरोसे? You can see here, Ram Bharosa was the shop owner of the Tehri road. वो एक तेहरी रोड पर एक शॉप थी, उसका वो क्या था? मालिक था। उसकी अपनी एक छोटी सी दुकान थी तेहरी रोड पर। Whenever Binya and Biju have share coins, they visit Ram Bharosa shop for sweet, toffee and etcetera. तो जब भी बीजू और बिनिया के पास पैसे होते थे, कॉइन्स होते थे, तो वो राम भरोसे की शॉप पर जाते थे टॉफ़ी और स्वीट्स को खरीदने के लिए। मतलब उसकी एक छोटी सी शॉप थी जहाँ पे ये सब सामान मिलता था। Question number three, why was Ram Bharosa astonished? Ram Bharosa जो था वो क्यों सरप्राइज्ड हो गया था, क्यों चौंक गया था?
Ram Bharosa was astonished to see Binya's umbrella and asked how she got it. Ram Bharosa ने जब पहली बार बिनिया के हाथों में वो ब्लू कलर का अम्ब्रेला देखा था तो उसको देख के बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गया था और उस शॉक्ड होने के बाद उसने बिनिया से जो क्वेश्चन किया था वो क्वेश्चन था कि तुम्हें ये अम्ब्रेला कैसे मिला, तुमने इसे कहाँ से लिया। Question number 4, what proposal did Ram Bharosa give to Binya? Ram Bharose ने, राम भरोसे जो था शॉपकीपर, उसने बिनिया को क्या प्रपोजल दिया था, मतलब क्या ऑफर किया था। Did Binya accept his proposal? क्या बिनिया ने उसका प्रपोजल एक्सेप्ट किया था? ये भी देखिए दो क्वेश्चन को कंबाइंड है, क्योंकि एक क्वेश्चन में ऐड है तो उसको मैं डिफाइन भी एक क्वेश्चन में ही करूँगी। Ram Bharosa told to Binya that the blue umbrella is no use to her and asked her to sell it to him for 5 rupees. तो राम भरोसे ने बिनिया से बोला था कि जो अम्ब्रेला तुम्हारे पास है ये तुम्हारे किसी काम का नहीं है, तुम ऐसा करो ये अम्ब्रेला मुझे दे दो और इसके बदले मैं तुम्हें 5 रुपीज़ दूँगा। ये प्रपोजल था। लेकिन उसका जो सेकंड क्वेश्चन है वो मैंने, अ, उसको आप नो लगा के एज इट इज़ कर सकते हो। No, Binya did not accept his proposal, वो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, बट उसका जो रिप्लाई था वो एक नेगेटिव वे में था, उसने प्रपोजल को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था बिनिया ने। Question number 5, why did everyone on the road, actually ये वन, अ, फिर से हो गया, ये वन नहीं है, ये ऑन है लास्ट का, इसको स्किप कर दीजिएगा। Why did everyone on the road, uh, turn their heads to stare at Binya? तो जितने भी रोड पे लोग थे वो बार-बार मुड़ के बिनिया को क्यों देख रहे थे? Everyone on the road turned their heads to stare at Binya because she had the bright blue, um, blue umbrella. तो रोड पर जाने वाले जितने भी लोग थे वो अपनी गर्दन को घुमा घुमा के पीछे मुड़ मुड़ के बिनिया को क्यों देख रहे थे? क्योंकि वो सभी बिनिया के पास जो ब्लू कलर का चमकदार सुंदर बहुत ही प्रीशियस टाइप का अम्ब्रेला था वो उससे सरप्राइज होकर बिनिया को देख रहे थे। यहाँ भी थोड़ा मिस्टेक है, ये व्हेन हैपेंड नहीं है, ये व्हाट हैपेंड है। तो there is a little bit of mistake but you can understand I think. What happened when Binya dozed off in the shade of a pine tree? क्या हुआ था जब बिनिया एक पाइन ट्री के पेड़ के नीचे सो गई थी? एक्चुअली क्या है, वो जब थक गई थी तो एक पेड़ के नीचे जाके थोड़ा रेस्ट करती है और ठंडी ठंडी हवा चलने की वजह से उसे पता नहीं चलता कब उसकी आँख लग जाती है, कब वो सो जाती है। तो उस टाइम जब वो, अ, सो गई थी, उसको नींद आ गई थी, झपकी आ गई थी, तब क्या हुआ था?
When Binya dozed off in the shade of a pine tree, ये तो एज इट इज क्वेश्चन से हो गया। अब यहाँ से स्टार्ट होता है answer. The umbrella stayed on the grass because of wind and it carried umbrella far from Binya. तो जब बिनिया पेड़ के नीचे उसने, उसको नींद आ गई थी, वो सो गई थी, तो एक ज़ोर से हवा चलने की वजह से जो उसका अम्ब्रेला उसके पास रखा हुआ था वो क्या हो गया था, वो उस पे ग्रास पे था, वो ग्रास पर गिर गया था। जो ग्रा सॉरी ग्रास पे रखा हुआ था, तो वो आ, हवा की वजह से वो आई मीन टू से वो आ, गिर गया था और जो हवा थी इतनी तेज़ी से चल रही थी कि वो उस अम्ब्रेला को बहुत दूर उड़ा कर ले गई थी बिनिया से। तो मतलब बिनिया से काफ़ी दूर वो अम्ब्रेला हवा में उड़ते हुए चला गया था। Why did Binya have to be careful about not starting at landslide? बिनिया को स्टार्टिंग में लैंडस्लाइड के स्टार्टिंग में उसको किस चीज़ के लिए केयरफुल होना था? सो, ये इसका लास्ट क्वेश्चन है। Binya have to be careful about not starting and landslide because one stone start remember uh, uh, rummed, uh, sorry rummed down, it will carry more stones and will stop only at bottom. So उसको आ, इसमें आ, मतलब बेसिकली बताया है कि पहले तो उसको हवा की वजह से उसका अम्ब्रेला उससे दूर हो गया था, उसने उस अम्ब्रेला को फिर बाद में पकड़ लिया था, उसके कंट्रोल में आ गया था। लेकिन बाद में जब उसने देखा था वो लैंडस्लाइड्स पे वहाँ पे काफ़ी सारे पत्थर थे, वो गिर रहे थे, तो वहाँ पे उसको थोड़ा केयरफुल होना चाहिए था। लेकिन उस वजह से क्या हुआ, जो उसका अम्ब्रेला था वहाँ भी वो ट्रबल में फंस गई थी अपने अम्ब्रेला के साथ। बाकी जो इसकी स्टोरी है, जब आप इस चैप्टर को पूरा रीड करेंगे, पूरी इसकी स्टोरी सुनेंगे, देखेंगे, व्हाटएवर, तब आपको एक स्टोरी और अच्छे से चैप्टर समझ में आ पाएगा। बट यहाँ पे जो उसके मेन क्वेश्चन आंसर है वो सेवन क्वेश्चन आंसर है। ये पब्लिकेशन है न्यू इमेज पब्लिकेशन का, और बाकी सभी क्वेश्चन यहाँ पे डिफाइन हो चुके हैं। I hope you will like my video. If you really like it, that please like, subscribe and don't share with your friends. Thank you so much for watching my complete video and Radhe Radhe आप सभी को। Have a good day to all of you.